Welcome back to Just Education. तो दोस्तों, आप सभी को पता है यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम्स को लेकर सुप्रीम कोर्ट का फाइनल डिसीजन आ चुका है। तो इसके बारे में मैंने अलग से वीडियो बना दिया है, उसे जाकर देखना ना भूलिएगा। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सुप्रीम कोर्ट का जो फाइनल डिसीजन आया है, क्या वो सही है या गलत है। इसी के अलावा दोस्तों बात की जाए कि इस डिसीजन के क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है, तो दोस्तों इसके फ़ायदे तो बहुत ही कम हैं लेकिन नुकसान ज़्यादा हैं। तो इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो चैनल पे अगर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है। तो सबसे बड़ा फ़ायदा है कि कोविड पेंडेमिक सिचुएशन में कुछ स्टूडेंट्स को एग्ज़ाम नहीं देने पड़ेंगे, क्योंकि काफ़ी ऐसी राज्य सरकारें हैं जो कि एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं कराना चाहती थी। तो ऐसे में कुछ स्टूडेंट्स को ये फ़ायदा मिलेगा कि कोविड सिचुएशन में उन्हें एग्ज़ाम नहीं देना होगा। तो दोस्तों यही सबसे बड़ा फ़ायदा है इस सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन का। बाकी इसमें ज़्यादातर नुकसान है, वो मैं आपको बता देता हूँ क्या-क्या इसमें आपको नुकसान देखने को मिलेंगे। तो देखिए, सबसे पहली बात तो काफ़ी स्टूडेंट यही चाहते थे कि एग्ज़ाम कैंसिल हो और सभी स्टूडेंट्स को प्रमोट किया जाए, लेकिन फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स को प्रमोट किया जाएगा और उसके अलावा फाइनल ईयर के जो एग्ज़ाम है वो तो कंडक्ट कराए जाएंगे, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। तो ऐसे में ये सही नहीं होगा कि कुछ स्टूडेंट्स को प्रमोट किया जाए और कुछ को ना किया जाए। तो ये सबसे बड़ा नुकसान है फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों सेकंड पॉइंट मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। कुछ स्टूडेंट्स आपको ऐसे देखने को मिलेंगे जिनके यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम्स के टाइम टेबल जारी हो चुके हैं, यानी कि सितंबर में उनके एग्ज़ाम हैं और ऐसे में प्रेजेंट में जो कोविड की सिचुएशन है उसमें एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं कराने चाहिए। लेकिन काफ़ी ऐसी राज्य सरकार है जो कि गवर्नमेंट के फेवर में है, वो चाहते हैं कि एग्ज़ाम कंडक्ट हो। तो ऐसे में काफ़ी राज्य सरकारें सितंबर में एग्ज़ाम कंडक्ट कराएंगे। तो ऐसे में उन स्टूडेंट्स को कोई भी रिलीफ नहीं मिला है, उन स्टूडेंट्स को कोविड पेंडेमिक सिचुएशन में भी एग्ज़ाम देना होगा। तो ये सबसे बड़ा नुकसान है। इसके अलावा बात की जाए दोस्तों जॉब अपॉर्चुनिटी की, तो ये सबसे बड़ा मुद्दा है दोस्तों। आप देखेंगे तो काफ़ी ऐसे स्टूडेंट हैं जिनकी यूनिवर्सिटी ने एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिए हैं और आने वाले दिनों में या कहें आने वाले अपकमिंग मंथ्स में उनके रिजल्ट भी डिक्लेयर हो जाएंगे। तो ऐसे में जहां कुछ राज्यों में एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं हुए हैं उनको सबसे ज़्यादा नुकसान होगा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ में, चाहे वो गवर्नमेंट हो या फिर प्राइवेट सेक्टर की कोई जॉब हो, क्योंकि जब तक रिजल्ट अनाउंस नहीं होता है प्राइवेट सेक्टर में भी जॉब मिल पाना मुश्किल है। और वहीं गवर्नमेंट की बात की जाए तो आने वाले समय में यानी कि आने वाले दिनों में जो ऑन गोइंग एग्ज़ाम होगी उनके फॉर्म फिलअप किए जाएंगे और वहाँ पे Education क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन मांगा जाता है। तो ऐसे में जब तक एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं होंगे तो उनको जॉब अपॉर्चुनिटीज़ का फ़ायदा नहीं मिलेगा। तो ये कुछ सबसे बड़े नुकसान मैंने आपको बताए हैं इस डिसीजन के ऊपर। बाकी दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है, सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन सही है या गलत है, वो आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूलिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and thank you so much for watching this video.